जानने के लिए कौन सा है लॉंचर और कैसा है लॉंचर इस वीडियो गोलाज तक जरूर देखने हैं कारेयर हैं सबसे पहले तो मैं इसक्रिप्टन पर डाउन्पूर लिंक और लॉंड्रक में कर दूंगा आप दिस्क्रिप्टन जाके उस लॉंचर को डाउन्पूर सकते हो और अगर शाते हुआ पस्ट नमर हो से डियकने डाउन्पूर खानना तो सिम्प्ली आपको जाना दूब्लोड कर देना है इस फॉरपोइंट प्ले स्टोर पे रेटिंग के साथ आजा है जो प्ले पे काफिए अच्छा रेेटिंग माना जाता है सुगिएudर नांवलOnce Mckenpete करके अब जेश्चर को देख सकते हो एंदन यहाँ पर एट लॉन स्पिन पर क्लिक करने के बाद एलाव मोडिफिकेशन सिस्टेम कर देना है एंदन यह लॉंचर पूरा तरह से प्रिप्यार हो जाएगा स्विश लॉंचर का जो मुझे खास फीचर लगा यहाँ पर इसका जो लगते हो और अगर आप यहाँ पर से लेट करोगे तो यहाँ पर है टॉइन स्टोल सीफ लेफ्ट करोगे तो यहाँ पर आपको कुछ टॉगल्स देखने को मिल जाए जाएगा Android Q का जैसे यहां पर Android Q में नीचे में toggle होता है तो यहांपर data talks यहांपर data thoughts यहांपर सारे के सारे controls आपको मिल जाएगा WiFi यहांदन सारे के सारे यहांपर र कुछ notification toggles इसमें मिल जाता है और अगर आपने Android Q के ROM को install किया है अपने phone में तो आपको पता Android Q का font कैसा होता है तो यहाँ पर पूरा बिल्कुल Android Q के font आपको इसमें देखने को मिल जाएगा और यहाँ पर icon भी आपको Android Q के तरह मिल जाता है इसका जो app drawer है वो भी पूरा Android Q के तरह आपको मिल जाएगा तो गाइस यहाँ पर home screen पर tap करने के रखने के बाद आपको यहाँ पर दो चीज़े देखने को मिल जाएगा जो एक wallpaper और launcher settings तो अगर हम लोग जाएंगे launcher settings में तो यहाँ पर launcher settings में आपको कुछ यहाँ पर चीज़े मिल जाता है जैसे यहाँ पर home page पर आप control कर सकते हैं जैसे google.com के जगा आप youtube.com है मतलब कुछ टाइप करके रख सकते हो जो आपका default URL होगा और यहाँ पर dark background मतलब डॉक होगा और आपको कैसा होगा dark background, semi background and black background तो आप इसे control कर सकते हो तो इस launcher काफी light weight launcher है और पूरा देखने में Android Q के तरह लगता है तो अगर आपको इस launcher को try करना है तो मैं description billing provide कर दूँगा आप वहाँ से जाके download कर सकते हो तो ए launcher के वीडियो कैसा लगा, ए launcher कैसा लगा मुझे comment में please मुझे ज़रूर बतना अगर आपको इस launcher के वीडियो पसंद आई है तो please like के बेना मत जाना है एक like तो बनता है न वीडियो को देखने के लिए आपको बहुत बहुत धनी वाद आपका दिन शूभ हो